हेलो एवरिवन होप यार कीपिंग वेल सो बिसिकली आज हम बहुत इंपॉर्टेंट डिसकस करेंगे जो की डिसेंटली आपका इंडिया एक्सप्रेस और टाइम्स ऑफ इंडिया और इवन इंटरनेशनल मीडिया ने से बहुत कवर किया है और यह बहुत निउस में है ठीक है मेंली यह मेंस्ट्रीम मीडिया आपको नहीं दिखाएगा तो यह इसका डिसकेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है फॉर्द जी के पर परस्पेक्टिव और एंड फॉर्द जर्नल इंफॉर्मिशन एक्चुली यह निउस आ रही है आपकी सीधा रोम से जिसमें क्य क्याइं और वह क्यर्णच कौन घुटकर सेर्ड़ यह व्युक्त के दो रही है कि वसब करना को जानगे वह मतलब है कि उस प्षॉर्ण उस चर्च बोगे उस चर्च मेर्श में इंडिया के जो प्रीस्ट है वह और वे वह एंबल किये जाएँगे इंडिया के clergy में है वहाँ पर लाई जाएंगे और वो एक तरह का इंडिया को एक तरह का nomination जैसी देने वाली बात होगी तो यह अपने आप में बहुत important है ठीक है जहाँ पर आप बात करें जो center of the catholic church और सबसे ज़्यादा world में कोई religion follow किया जाता है तो जैसे कि आप जानते है Christianity और Christianity में जो Catholicism है ठीक है जो under the Pope आते हैं वो सबसे ज़्यादा Catholic churches ही है या Catholic people ही है तो उनका जो center है जो Rome है उसमें एक church है एक simple church नहीं है ठीक है इसे Basilica church बोलते हैं देखे Basilica जो है बहुत important shrine होती है बहुत important pilgrimage होता है Christians का basically ये church ही होता है जो की बहुत famous होता है due to its history या फिर वहाँ पर कोई बहुत बड़े miracles होते हैं या बहुत ज़्यादा importance होता है culturally, architecture से related उसे Basilica बोला जाता है ठीक है और Basilica की जो आप कह सकते हैं कि लोग जो उसके देखने आते हैं या tourism के aspect से बहुत important होता है इंडिया में भी एक Basilica है अगर आप जानते हैं तो मुझे comment section में आप बता सकते हैं ठीक है तो उसमें एक जो आपका Basilica है चर्च है Santa Anatasia वो जो चर्च है वो अब किसके अंडर आजाएगा आपके केरला सिरो मलाबार चर्च यह community है इंडिया में ठीक है और यह इंडिया का ही चर्च है basically इंडिया का ही चर्च है and it is more than I think 100, 1000 years or it is after the you can say the resurrection of Jesus Christ when okay when the Saint Thomas जो के disciple थे जीसस क्राइस के जब वो इंडिया आए तो उनोंने ठीक है वहां से उनकी preaching से यह church set हुआ केरला सिरो मलाबार चर्च और इस समय बहुत ज़्यादा इंडिया में इसकी जो है लोग इसे फॉलो करते है तो उसको अब एक तरह की representation मिलना रोम में बहुत बड़ी बात है तो आईए थोड़ी से हम इसके बारे में discuss कर लेते हैं तो कि आप देख सकते है इमेज में यह आपका church है ठीक है बहुत ही important और आपका जो कहे है significant church है रोम में that is Santa Anattasia Minor Basilica ओके एक major basilica होता है एक minor basilica होता है ठीक है तो minor basilica है fine तो आप देख सकते हैं कोची से जे news print हुई है जिसमें लिखा है कि Santa Anattasia Minor Basilica in Rome one of the oldest Christian churches and one of the oldest minor basilicas in the world has been assigned to the Kerala based Siro Malabad church SMC by the Vatican okay Vatican means which is the Vatican अगर आप जब भी Vatican words सुनते हैं तो Pope का जो आप कह सकते हैं एक तरह का order होता है ओके Vatican इसा place where Pope's live तो Vatican का अगर कोई भी statement होती है वो directly आपके Pope के द्वारा जो कि समय Pope Francis 16 है ठीक है उनके द्वारा जो है ये दी जाती है तो SMC basically इसा Siro Malabad church which has given the statement on Sunday said that Cardinal Angelo D. Donatius the Vicar General of Pope Francis तो Vicar General एक तरह की post होती है Catholic Church में जो की under the Pope Francis होते है ओके Pope Francis के कुछ जो आप कह सकते हो company में जैसे board of directors होते है इनके भी एक तरह के बहुत ही जो important positions होती है that is one of kind of post that is a Vicar General for the Diocese of the Rome ठीक है ये एक Diocese जो Rome की एक Diocese है उसके अंडर ये church आता है ओके ध्यान रखेगा and Rose and Rome has issued the decree assigning the Santa Anastasia Minor Basilica to SMC अब इसका मतलब होता है कि वहाँ पे जितनी भी responsibility है उसको handle करने का तरीका जितने लोग आएंगे उसका वहाँ का prayer का timing prayer का worship worship जो भी तरह की जो भी religious activities वहाँ होगी वो सब आपके Kerala के जो church है सिरो मलाबार के अंडर आजाएगी जो वहाँ पे जो priest होते है जैसे parish priest बोला जाता है या वो जो church priest होते है वो भी हमारे Kerala से ही जाएंगे या इस particular community से जो सिरो मलाबार community है इसमें से ही जाएंगे या आप कह सकते हैं इंडिया से जाएंगे basically ठीक है तो ये की एक बहुत अच्छी बात है क्योंकि हम world platform पे भी बात करें तो specifically Christianity में जो कि इंडिया को एक representation की मिलने वाली बात भी है ठीक है इंडिया से भी आप देख सकते हैं कि जैसे cardinals होते हैं जो under the pope, direct under the pope आपकी जो post होती है वो cardinals होती है उसमें भी इंडिया के 3, 4, 5, if I'm not mistaken इंडिया के हैं ठीक है तो वो भी एक तरह की representation तो जो कि अच्छी बात है हमारे country को एक representation बिल रही है उसमें ठीक है so according to SMC Emperor Constantine started the construction तो ये basically church के से बनाया था Emperor Constantine जो इसके बारे में आप recent news में भी सुना होगा आपने और आपने इस्ट्री में पढ़ा होगा जो हेगा Sophia है तर्की में वो भी नोने बनवाया था okay so during the 325 to 336 AD St. Jerome the Bible scholar has preached this church and it built on the Palantine hill the administrative center of a Roman empire very close to the Colosseum so this is the basic information given about the church जो के ठीक है जिसे बनाया था Constantine ने during the 325 to 326 AD जो की बहुत पुराना church है और इतना पुराना church इंडिया के you can say community को मिलना जो की बहुत अच्छी बात है okay it is a good news and so basically this is that's why this you can say center Anatasia और the Ciro Malabar is in news so hope it is clear to you okay thank you so much के पुराना फुरानाथ पुरानाथ 4 के अच्छी बातार। का जो एक है जो कि अच्छी आपे एंब एंगी दो पुरानाथ 4